हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आप सभी का पुनः एक बार स्वागत करते हैं target teacher exam study channel पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे इस वीडियो में डीएलएड प्रथम सेमेस्टर मॉडल प्रश्न पत्र 2020 शिक्षण अधिगम के सिद्धांत 10 महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय प्रश्न। दोस्तों इसको Part-2 के अंतर्गत देखेंगे। दोस्तों इसका part-1 5 महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय प्रश्नों का पहले मैंने करवा दिया इसी चैनल पे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा तथा चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, डल्टन योजना के प्रमुख विशेषताएं बताइए। डल्टन योजना की प्रमुख विशेषताएं बताइए। तो दोस्तों डल्टन योजना की प्रमुख विशेषताएं इस प्रकार निम्नवत हैं। नंबर 1 है, इस पद्धति के अनुसार बच्चों को परीक्षाओं से मुक्त रखा जाए। दूसरा है, इस विधि द्वारा बालकों को उत्तरदायित्व निभाने की शिक्षा दी जाए जिससे, जिससे वे आत्मनिर्भर हो सकें। नेक्स्ट है दोस्तों तीसरा पॉइंट है, इस योजना के अनुसार विभिन्न योग्यताओं, बौद्धिक स्तरों तथा रुचियों के विद्यार्थी अपनी इच्छा, सुविधा तथा गति के अनुसार कार्य कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा से क्या आशय है? दोस्तों संविधान के धारा 45 के अनुसार कहा गया है 6 से 14 आयु वर्ग के बच्चों को अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा देने की योजना है। सर्व शिक्षा अभियान के तहत कहा गया है कि सब पढ़ें, सब, सब पढ़ें, सब बढ़ें यह प्रमुख उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मांटेस-, मॉन्टेसरी शिक्षण पद्धति की 3 विशेषताएं बताइए। दोस्तों 3 प्रमुख विशेषताओं के अं-, अंतर्गत पहली विशेषता है, इस विधि में शिक्षा की वैज्ञानिक भावना पर बल दिया गया है। श्रीमती मॉन्टेसरी के ने निरीक्षण, अनुभव और प्रयोग के आधार पर पद्धति का निर्माण किया है। नेक्स्ट इसका पॉइंट है, इनका मानना था कि लिखना और पढ़ना सीख सिखाने की पद्धति बिल्कुल नवीन है। उन्होंने पहली बार लिखना सिखाने की क्रिया में मांसपेशियों के संतुलन पर जोर दिया। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों तीसरा है, श्रीमती मॉन्टेसरी द्वारा अनुमान अनुमोदित ज्ञानेंद्रिय शिक्षण मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों के अनुकूल है। तो दोस्तों इनकी मॉन्टेसरी शिक्षण पद्धति की 3 प्रमुख विशेषताएं निम्नवत थीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शिक्षण के उद्देश्य क्या हैं? शिक्षण के दोस्तों निम्नलिखित उद्देश्य हैं। नंबर 1 है, दोस्तों, शिक्षण एक महत्वपूर्ण उद्देश्य सीखने की प्रक्रिया को सरल एवं रुचिकर बनाना शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य होता है। और क्या है इनके प्रमुख उद्देश्य इस प्रकार हैं। शिक्षण का उद्देश्य बालकों को बौद्धिक परीक्षण प्रदान करना होता है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, शिक्षण के द्वारा बालकों का सामाजिक तथा नैतिक विकास होता है। तीसरा पॉइंट है, शिक्षण के द्वारा बालकों का शारीरिक विकास होता है। और चौथा पॉइंट है दोस्तों, शिक्षण के द्वारा बालकों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास विकास होता है। तो दोस्तों, शिक्षण के प्रमुख महत्वपूर्ण उद्देश्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुचिपूर्ण शिक्षण, रुचिपूर्ण शिक्षा का उद्देश्य क्या है? रुचि इसके प्रमुख उद्देश्य इस प्रकार हैं दोस्तों। नंबर एक है, खेल खेल में बच्चों की प्रतिभा एवं कौशल का विकास होता है। नेक्स्ट है, बाल केंद्रित शिक्षा देना। नेक्स्ट है, विद्यालय के वातावरण को भयमुक्त बनाना। चौथा है, बालिका शिक्षा को प्रोत्साहित करना रुचिपूर्ण शिक्षण के प्रमुख उद्देश्य निम्नलिखित थे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल अधिकार बाल अधिकार तथा राष्ट्रीय बाल नीति पर टिप्पणी लिखिए। आपका दोस्तों 2010 पेपर में 2010 के पेपर में पूछा जा चुका है। तो ये है दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र संघ ने बालकों के अधिकार की घोषणा 20 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को की थी। बाल अधिकार संबंधी बिंदु इस प्रकार हैं। नंबर एक है, बच्चों को जन्म के बाद पंजीकरण एवं राष्ट्रीयता का अधिकार। दूसरा है, बच्चों को माता पिता के विरुद्ध अलग नहीं करना है। और तीसरा है, बच्चों के अपहरण, क्रय विक्रय एवं व्यापार को रोकने के लिए राष्ट्र द्वारा कानून बनाना। और चौथा दोस्तों पॉइंट है इसका, बच्चों को नशीले पदार्थों के प्रयोग से रोकना। दोस्तों दोस्तों नंबर पाँच है इसका, बच्चों, शरणार्थी बच्चों को संरक्षण प्रदान करना। और छठा है इसका, लैंगिक शोषण से बचाना। दोस्तों राष्ट्रीय बाल नीति क्या है दोस्तों, इसको देख लेते हैं। दोस्तों राष्ट्रीय बाल नीति भारत सरकार ने 20 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को बच्चों के कल्याण हेतु राष्ट्रीय बाल नीति की घोषणा की थी, जिसके अंतर्गत बालकों का पूर्ण शारीरिक, मानसिक, सामाजिक हित सर्वोत्तम परिस्थितियों का निर्माण करने हेतु निम्न उपाय किए गए हैं। नंबर एक है, राज्य को छः से चौदह आयु वर्ग के समस्त बालकों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराएं एवं समयबद्ध कार्यक्रम तैयार करना चाहिए। दूसरा है, बालकों को उनके माता पिता से अलग ना रखा जाए, वह जीवन यापन करने में सक्षम ना हो।
नेक्स्ट है, प्रतिभा संपन्न बच्चों का पता लगाने, प्रोत्साहन देने एवं सहायता देने के लिए राज्य को विशेष कार्यक्रम संचालित करना चाहिए। चौथा है, राज्य को मादक पदार्थों का सेवन एवं उत्पादन तथा व्यापार आदि में बच्चों को बचाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ग्राम शिक्षा समिति क्या है? ग्राम शिक्षा समिति क्या है, इसके कार्यों को समझाइए। दोस्तों, ग्राम शिक्षा समिति का संगठन ग्राम स्तर पर किया जाता है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी ने ग्राम शिक्षा समिति के गठन का सुझाव दिया है। तो ग्राम शिक्षा समिति विद्यालय को समुदाय से जोड़ने का प्रभावी माध्यम है। ग्राम शिक्षा समिति का एक वैधानिक संस्था है जो विद्यालय प्रबंधन में अपना दायित्व निभाती है। ग्राम शिक्षा समिति की गठन प्रक्रिया निम्नवत है। इसमें दोस्तों ग्राम शिक्षा समिति में क्या होता है, एक ग्राम प्रधान होता है और ग्राम प्रधान क्या होता है, ग्राम प्रधान अध्यक्ष होता है और एक प्रधानाध्यापक होता है, ये होता है सदस्य सचिव होता है। तो इसमें क्या, इसमें तीन अभिभावक होते हैं जिनमें से एक एक सदस्य महिला का होना आवश्यक है। इन सदस्यों को बेसिक शिक्षा शिक्षा अधिकारी नामित करता है। दोस्तों अब बात करेंगे ग्राम शिक्षा समिति के कार्य क्या होते हैं। इनके ग्राम शिक्षा समिति के प्रमुख कार्य इस प्रकार हैं। नंबर एक है अकादमिक कार्य। विद्या विद्यालय को समुदाय से जोड़ने में ग्राम शिक्षा समिति की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इसी में पॉइंट है गाँव के आर्थिक रूप से कमजोर छात्र छात्राओं की आर्थिक सहायता हेतु गाँव के लोगों को प्रेरित करना। दूसरा तीसरा इसी में पॉइंट है विद्यालय में नामांकन ठहराव एवं संप्रप्ति को प्राप्त करना। और चौथा है घर घर का सर्वेक्षण कराने में। और पांचवा है पिछड़े वर्ग के विकलांग एवं बालिकाओं का नामांकन कराने में। दोस्तों इसी में नंबर दो बात करेंगे विद्यालय संरचना संबंधित कार्य कौन कौन से होते हैं। भौतिक संसाधन जुटाने में दूसरा पॉइंट है भवना के निर्माण, भवनों के निर्माण एवं मरम्मत कराना। और तीसरा पॉइंट है शौचालय बनवाना, हैंडपंप लगवाना। तीसरा कार्य है वित्तीय कार्य, वित्तीय संसाधन जुटाने का सदुपयोग हेतु। और दूसरी दूसरा पॉइंट है पुस्तकें, यूनिफॉर्म, पोशाक, छात्रवृत्ति वितरण हेतु। तीसरा पॉइंट है अनुदानों के व्यय करने हेतु। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का शिक्षण दर्शन का सिद्धांत बताइए तथा उनके अनुसार शिक्षण पद्धतियों का वर्णन कीजिए। दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गांधी जी ने शिक्षा दर्शन के सिद्धांत, गांधी जी के अनुसार शिक्षा दर्शन का सिद्धांत इस प्रकार है। गांधी जी के अनुसार छः से चौदह आयु वर्ग के बच्चों के अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा दी जानी चाहिए। इन्होंने गांधी जी ने पहल की थी। दूसरा पॉइंट है हस्तशिल्प शिल्प शिक्षा। बालकों की शिक्षा हस्तशिल्प पर आधारित होनी चाहिए। गांधी जी का विश्वास था कि हस्तशिल्प शिक्षा द्वारा मस्तिष्क एवं आत्मा का सर्वोत्तम विकास होता है। किसने कहा था? महात्मा गांधी ने कहा था। नेक्स्ट है सामाजिक शिक्षा। बालकों में सामाजिक शिक्षा का विकास होना चाहिए। और चौथा पॉइंट है बालकों में शारीरिक एवं मानसिक श्रम का अति आवश्यक है। नेक्स्ट है शिक्षा पद्धति। महात्मा गांधी के अनुसार शिक्षा पद्धति इस प्रकार थी। उन्होंने अनुभव द्वारा सीखना, उन्होंने कहा था कि ज्ञान तभी ग्रहण किया जा सकता है जब स्वयं अनुभव करके सीखना सीखा जाए। दूसरा है क्रिया द्वारा सीखना। गांधी जी के क्रिया द्वारा सीखने पर विशेष बल दिया जिससे बालकों का सर्वांगीण विकास होता है। और तीसरा इन्होंने दिया था शारीरिक अंगों का पूर्ण विकास। गांधी जी के अनुसार मस्तिष्क के साथ साथ आँख, नाक, कान आदि का प्रशिक्षण देना आवश्यक होता है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है संप्रेषण का अर्थ, प्रकार तथा महत्व पर प्रकाश डालिए। दोस्तों हमारे जीवन में शिक्षा में के क्षेत्र में संप्रेषण का क्या महत्व है, इस पर थोड़ा प्रकाश डालते हैं। संप्रेषण वह माध्यम है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने व्यक्ति अपने विचारों, भावों एवं अन्य तथ्यों का आदान प्रदान करता है। संप्रेषण के लिए दो व्यक्तियों के बीच में बातचीत करने का एक माध्यम होता है। संप्रेषण के दोस्तों तीन घटक होते हैं। नंबर एक है प्रेषक वक्ता, और दूसरा है सूचना संदेश, और तीसरा होता है ग्राही। तो ये संप्रेषण तीन घटकों के माध्यम से प्रभावी रूप से संपन्न होता है। तो दोस्तों संप्रेषण दो प्रकार का होता है, जिसमें संप्रेषण एक होता है प्रभावी संप्रेषण, जिसमें प्रभावी संप्रेषण जिसमें दो तरफा संप्रेषण भी कहते हैं, जिसमें वक्ता और ग्राही जब दोनों आपस में एक दूसरे से विचार विमर्श करते हैं तो अपनी सहमति असहमति जताते हैं तो उसे प्रभावी संप्रेषण कहते हैं। दोस्तों ये फिगर दिखाया गया है जिसमें वक्ता, ग्राही और ग्राही दोनों आपस में कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो यहाँ पे जब ऐसा कम्युनिकेशन होता है तो वहाँ प्रभावी संप्रेषण होता है। दोस्तों नेक्स्ट है अप्रभावी संप्रेषण, जिसमें एक तरफा संप्रेषण होता है, जिसमें वक्ता सूचना विचार देता है और ग्राही से ग्राही अपने कोई विचार नहीं देता है, तो उसे एक अप्रभावी संप्रेषण या एक तरफा संप्रेषण कहते हैं। दोस्तों संप्रेषण का महत्व क्या है? संप्रेषण का शिक्षक कार्य में बहुत ही महत्व है। बिना संप्रेषण के शिक्षण कार्य संभव नहीं होता है। जैसा कि हम जानते हैं संप्रेषण प्रभावी तथा अप्रभावी दो प्रकार का होता है, जान ही चुके हैं दोस्तों। तो प्रभावी संप्रेषण कक्षा में रोचक तथा प्रभावशाली बनाता है, क्योंकि शिक्षक तथा बच्चे दोनों रुचिपूर्वक सवाल जवाब करते हैं। प्रभावी संप्रेषण से बच्चों में चिंतन तथा कल्पना शक्ति का विकास होता है। तो ये दोस्तों संप्रेषण का महत्व है। यदि कक्षा में प्रभावी संप्रेषण किया जाए तो बच्चे भी सुधर जाते हैं। जो संकोची प्रवृत्ति के होते हैं वे प्रभावी संप्रेषण के बच्चों के अंदर भय समाप्त शिक्षण अधिगम सामग्री के निर्माण में सहायक होता है। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों अपने सुझाव कमेंट के माध्यम से ज़रूर दीजिएगा। दोस्तों वीडियो को साथ में लाइक करिएगा। दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।